दोस्तों, ये क्विक वीडियो में हम ये पढ़ेंगे कि मीन एब्सोल्यूट डेविएशन और Standard Deviation होता क्या है। Let's say आप एक history टेस्ट के जो स्कोर्स है उसको एग्जामिन कर रहे हो। मेरे पास यहाँ पे छः लोगों के स्कोर्स है, एवरेज स्कोर है सेवेंटी। अब मेरे को ये जानना है कि जो सारे स्कोर्स है वो एवरेज स्कोर से कितने दूर है, बेसिकली डिस्टेंस क्या है उनका। तो मैं अगर ऐसा प्लॉट करूँगा तो मेरे को दिखेगा कि सेवेंटी ये येलो लाइन है वो मेरा एवरेज स्कोर है और बाकी के जो स्कोर्स हैं इंडिविजुअल के वो एवरेज स्कोर के नज़दीक है, जैसे कि seventy two, seventy five, seventy three, ये खुद देखो ये तीन स्कोर हो गए और sixty eight, sixty five, sixty seven मैंने यहाँ पे डाले हैं। तो ये सारे स्कोर एवरेज के तकरीबन नज़दीक है। तो हम ये बोल सकते हैं इसको देख के कि ये डेटा सेट के लिए इंडिविजुअल जो data points है वो एवरेज से बहुत दूर नहीं है, लेकिन वो पास है। अब मेरे पास ये मैथमेटिक का टेस्ट लिया मैंने सेम लोगों का, तो उनके स्कोर कुछ ऐसे आए। इसका भी एवरेज स्कोर है सेवेंटी, लेकिन अगर आप उसको प्लॉट करोगे इस चार्ट में तो दिखेगा कि ये सारे स्कोर है वो इंडिविजुअल जो डेटा पॉइंट है वो एवरेज स्कोर से काफ़ी दूर है। Statistics में और data science में कई बार जो आपके स्कोर है वो एवरेज स्कोर से कितने दूर है वो जानने का फ़ायदा होता है, उसकी एप्लीकेशंस होती है। इसलिए हम ये ट्राई करते हैं, हमें एक ऐसी मेजर चाहिए, एक ऐसा नंबर चाहिए जो हमें बता सके कि individual data point average score से कितने दूर है। अभी तो ये सिक्स डेटा पॉइंट थे, लेकिन कई बार डेटा सेट में हज़ारों मिलियंस ऑफ डेटा पॉइंट्स होते हैं। तो हमें एक कोई नंबर, एक ऐसा मैट्रिक चाहिए जो हमें बता सके कि डेटा कितना स्प्रेड आउट है। तो अब आप वीडियो को पॉज कीजिए, सोचिए वो नंबर क्या हो सकता है। तो एक इंट्यूशन वाला एक ऑब्वियस सा थॉट ये आएगा कि भैया हर एक स्कोर को लेके उसको एवरेज में से सब्ट्रैक्ट करो, मतलब फाइंड करो कि वो एवरेज से कितना दूर है। तो चलो मैं ये कुछ ऐसा कर सकता हूँ कि मैं स्कोर और एवरेज का डिफरेंस ले लूँ, उसका एब्सोल्यूट ले लूँ, क्योंकि मेरे को नेगेटिव वैल्यूज़ को अवॉइड करना है। तो मेरे को पता चलेगा कि मोहन का स्कोर है वो एवरेज स्कोर से पाँच पॉइंट you know apart है। एंड्रिया का स्कोर एवरेज से दो पॉइंट अपार्ट है, क्योंकि सेवेंटी टू और सेवेंटी का डिफरेंस होता है दो। जो का स्कोर है वो एवरेज स्कोर से पाँच पॉइंट अपार्ट है। तो अगर मैं अगर ये एब्सोल्यूट वैल्यू ले लूँ और उसका एवरेज निकाल दूँ उस एब्सोल्यूट वैल्यू का, तो ये एक नंबर बताएगा कि मेरे डेटा पॉइंट कितने स्प्रेड अपार्ट हुए हैं। ठीक है, मैं मैथमेटिक का टेस्ट ले लूँ तो उसमें देखो क्लियरली ये ये ग्राफ को देख के आपको पता चलेगा कि सारे नंबर बहुत स्प्रेड आउट है इस डेटा सेट में। तो इसका भी अगर मैं डिफरेंस का Mean ले लूँ तो हो जाएगा 23। तो देखा, आपको ये Mean नंबर लेने से जब Mean नंबर छोटा होता है 3.16, उसका मतलब ये है कि individual data points average data point के करीब है, वो बहुत दूर नहीं है। अगर Mean स्कोर आपका 23 आता है तो उसका मतलब ये है कि देखो 23 तीन से ज़्यादा काफ़ी बड़ा है, तो उसका मतलब ये है कि इस डेटा सेट के कंपेयर में ये मैथ का टेस्ट वाला डेटा सेट है, उसमें individual data points average data points से काफ़ी दूर है, मतलब डेटा पॉइंट काफ़ी स्प्रेड हुए हैं। तो ये जो Mean नंबर आया उसको बोलते हैं Mean Absolute Deviation, ठीक है, एम ए डी। देखो एम ए डी तो 3.16 और 23 इस केस में हो गया Mean Absolute Deviation. लेकिन कई बार ऐसे केसेस आते हैं जब Mean Absolute Deviation काफ़ी नहीं होता है। जैसे सेम history का टेस्ट है, मैंने दो बार लिया, ओके, और लेट्स से सेम history के टेस्ट के स्कोर दो बार में ये ये आए, ओके। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड में आप देखोगे कि राइट हैंड और लेफ्ट हैंड का जो एम ए डी है, Mean Absolute Deviation, वो सेम है 3.33, 3.33। लेकिन अगर आप चार्ट देखोगे, ये नीचे जो मैंने चार्ट दिखाया है, देखो यहाँ पे लेफ्ट वाले चार्ट में जो डेटा पॉइंट है वो एवरेज से नज़दीक है, ये एवरेज वाला पॉइंट है येलो, उससे नज़दीक है, मतलब सारे डेटा पॉइंट 65 और 75 की रेंज में है, 10 पॉइंट की रेंज में है। लेकिन दूसरे डेटा सेट में पॉइंट देखो, हालांकि 4 पॉइंट एवरेज पे है, लेकिन एक पॉइंट काफ़ी दूर है, 83 है, एक पॉइंट यहाँ पे भी दूर है, 63 है। फिर भी अगर मैं Mean Absolute Deviation लूँगा इसका तो मेरे को ये ये बताएगा कि ये दोनों डेटा सेट का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो सिमिलर है, लेकिन ये सिमिलर नहीं है। तो आ, ऐसे केस में Mean Absolute Deviation आपको एक्यूरेटली नहीं बताएगा कि आपका डेटा कितना स्प्रेड अपार्ट हुआ है। तो उसके लिए आप जरा सोचो कि अगर एब्सोल्यूट की बजाय मैं एब्सोल्यूट का स्क्वायर ले लूँ तो क्या होगा। तो चलो ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, पहले वाला ही जो स्लाइड था उसका ही डेटा सेट है, लेकिन मैंने एक नई कॉलम डाल दी कि जो एब्सोल्यूट वैल्यू यहाँ पे थी उसका स्क्वायर, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, दो का स्क्वायर चार वगैरह मैंने कर दिया। और मैं जो एवरेज आता है इस, इस लास्ट कॉलम का वो किया, तो एवरेज हो गया है 12.66 और उसका मैंने स्क्वायर रूट कर दिया। स्क्वायर रूट क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे स्क्वायर किया था तो इसलिए स्क्वायर का रिवर्स इफेक्ट करने के लिए मैंने स्क्वायर रूट कर दिया।
जो मेरा दूसरा डेटा सेट है जिसमें Mean Absolute Deviation नहीं चला था, उसमें मैंने सेम चीज़ किया, मैंने स्क्वायर कर दिया जो डिफरेंस है उसका, और जब उसका एवरेज लेके स्क्वायर रूट किया तो मेरे को 6.02 आया। तो देखा यहाँ पे राइट हैंड साले, राइट हैंड जो केस है उसमें मेरा डेटा थोड़ा स्प्रेड अपार्ट ज़्यादा है, तो मेरे को ऐसा ऐसा नंबर चाहिए जो मेरे को बता सके कि आ, मेरे individual data points average data point से कितने फार अपार्ट है, कितने स्प्रेड हुए हैं। तो ये जो मैट्रिक है नया वाला, जिसमें मैंने स्क्वायर वाले नंबर का एवरेज लेकर उसका स्क्वायर रूट किया, वो थोड़ा ज़्यादा एक्यूरेटली बताता है। तो इसी को ही बोलते हैं Standard Deviation. तो Standard Deviation लेफ्ट वाले सेट का है 3.55, राइट हैंड वाले सेट का Standard Deviation है 6.02। अब ये बताता क्या है? ये ये बताता है कि लेफ्ट वाला जो डेटा सेट है उसमें एवरेज डेटा पॉइंट्स के नज़दीक में ज़्यादा है सारे डेटा पॉइंट, जबकि राइट हैंड साइड में डेटा पॉइंट स्प्रेड अपार्ट है। अब ये वर्क इसलिए करता है क्योंकि देखो मेरा ये अगर डेटा पॉइंट दूर होगा ना, जैसे 83 ये वाला मेरा डेटा पॉइंट दूर है, तो वो उसका स्क्वायर लेकर उसको पेनलाइज करेगा। तो जितना डिफरेंस बढ़ा है, ज़्यादा है, उसका स्क्वायर भी बहुत बड़ा हो जाएगा, तो वो पेनल्टी थोड़ी ज़्यादा देगा। इसीलिए सेम डेटा सेट के लिए मेरा जो एमएडी था, Mean Absolute Deviation, वो 3.33, 3.33 दोनों में था, लेकिन मेरा Standard Deviation 3.55 और 6.02 आता है। ये है डेफिनेशन मेरे Standard Deviation की। उसको ग्रीक लेटर में ऐसे लिखा जाता है, उसको सिग्मा बोलते हैं कि आप इंडिविजुअल डेटा पॉइंट लेते हो, जो एक्सआई है वो आपका इंडिविजुअल डेटा पॉइंट है, उसमें से एवरेज, ये म्यू जो है वो एवरेज है, एवरेज को सब्ट्रैक्ट करके उसका उसका स्क्वायर लेते हो और स्क्वायर लेके ये ये जो सिंबल है वो सम का सिंबल है। तो सारे इंडिविजुअल डेटा पॉइंट लेके आपने उसको सम कर दिया, उसको एन से डिवाइड किया, एन मतलब नंबर ऑफ डेटा पॉइंट, तो उसकी एवरेज आ गई। एवरेज का मैंने स्क्वायर रूट ले लिया। देखो मैंने ये वाली स्लाइड में यही किया है, मैंने इंडिविजुअल डेटा पॉइंट जो स्कोर है उसमें से एवरेज को सब्ट्रैक्ट करके उसका स्क्वायर किया और उसको बेसिकली उसको जो एब्सोल्यूट है उसको एक्चुअली यहाँ पे एब्सोल्यूट ये गलत है, एब्सोल्यूट करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि स्क्वायर करोगे तो एब्सोल्यूट हो ही जाएगा। ओके, और उसको मैंने यहाँ पे एवरेज करके उसका मैंने स्क्वायर रूट लिया। तो ये सेम ही इक्वेशन है बेसिकली, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, बहुत ईजी है। ओके, तो ये है आपका Standard Deviation. तो Standard Deviation और Mean Absolute Deviation का डिफरेंस यही है। उसको मशीन लर्निंग और स्टेटिस्टिक्स के लैंग्वेज में नॉर्म L1 नॉर्म L2 भी बोलते हैं। तो आपने मशीन लर्निंग जब पढ़ा होगा तो रिज रिग्रेशन और लासो रिग्रेशन में आपने L1 L2 का जो पढ़ा था वो यही होता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको कुछ क्वेश्चन है तो नीचे वीडियो में प्लीज़ पोस्ट कमेंट कीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में एक और Statistics और मैथमेटिक्स का कॉन्सेप्ट लेके आएंगे। मोस्ट लाइकली मैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।